सबको नमस्कार दिल्ली में करोना के केस अब कम हो रहे हैं करोना की दूसरी लहर भी अब कम हो रही है थोड़ी आप सभी के सहयोग से लॉकडाउन भी सफल रहा हमने पिछले कुछ दिनों में ऑक्सीजन के बेड भी खुब बढ़ाए हैं कली जी टी बी और हॉस्पिटल के सामने 500 नए आईस्यू के बेड चालू की हैं अब दिल्ली में आईस्यू और ऑक्सीजन के बेड की कमी नहीं हैं दिल्ली में वैक्सिनेशन पूरे जोर शोर से चालू हो गया है लोगों में खूब उटसा है मैंने खुद देखा है दिल्ली सरकार के स्कूलों में जहां वैक्सिनेशन हो रहा है मैं कई स्कूलों में गया लोगों से बात की लोग बहुत खुश हैं और अच्छे से अपना वैक्सिनेशन करवा रहे हैं मैं अपने स्कूल स्टाफ और फ्रंट लाइन वर्कर्ज का धन्यवाद करना चाहता हूँ जो वैक्सिनेशन में लगे हुए हैं अभी हम सवा लाख डोज रोज वैक्सिनेशन कर रहे हैं इसको जल्दी हम रोज तीन लाख से अधिक लोगों को वैक्सिन लगाना शुरू कर द रक्ष्य है कि आने वाले तीन महीने में सभी दिली वालों को वैक्सिनेशन लगा दिया जाए लेकिन एक बड़ी समस्य आ रही है और वो है वैक्सिन की कमी की लें डिली में हमारे पास अब केवल कुछ दिन के वैक्सिन बचा अख और यह समस्या देश व्यापी है पूरे देश में इस वक्त वैक्सिन की भरी कमी हो रही है। कुछ राज्य तो ऐसे हैं जहां वैक्सिन न होने के कारण अभी तक वैक्सिनेशन शाहिद शुरू भी नहीं हो पाया। लग जाएगा तब तक तो कोविड की पता नहीं कितनी लहरें आ जाएंगी कितनी बरबादी हो जाएगी इसलिए जरूरी है कि हम भारत में वैक्सिन का पादन युद्ध स्तर पे बढ़ाएं और देश के हर नागरिक को अगले कुछ महीने में वैक्सिन लगाने की राष्ट् केवल दो कमपनिया ना करें कई कई कमपनियों को वैक्सिन बनाने में लगाया जाएं केंदर सरकार इन दोनों कमपनियों से वैक्सिन बनाने का फार्मूला ले ले और उन सभी कमपनियों को दे दे जो सुरक्षित तरीके से वैक्सिन बना सकती हैं ऐसे कठिन समय में केंदर सरकार के पास पावर है कि वो ये कर सकती है वैक्सिन बनाने का फार्मूला सारवजे निक करके उन कमपनियों को दे सकती है जो वैक्सिन बनाना चाहती है और ये सुनिश्चित किया जाए कि भारत में जो भी प्लांट वैक्सिन बनाने में सक्षम है उन सब में वैक्सिन का उत पहली लहर आई थी, हमारे देश में पीपी किट की कितनी किलत थी, कितना संघर्ष करना पड़ता था पीपी किट लेने के लिए, सोचो अगर उस टाइम के एवल दो कमपनियों को पीपी किट बनाने का अधिकार होता, तो क्या आज देश में पीपी किट मिलते हैं, लेकिन ऐ कैसा नहीं हुआ, आज कई भारते कमपनिया पीपी किट बना रही हैं, इसलिए हम किसी और पे पीपी किट के लिए निर्भर नहीं हैं, भारत में बहतरीन इंडस्ट्रिलिस्ट हैं, हमारे पास दुनिया की सबसे बड़ी फार्मा कमपनिया हैं, हमारे पास विश्व के पूर सहयोग देंगे वैक्सिंग का उत्पादन करने वाली कमपनियों के लाब का एक अंश हम रॉयल्टी के रूप में उन दोनों कमपनियों को दे सकते हैं जो उन्होंने मूल फॉर्मूले की खोज की है मुझे पूरा विश्वास है कि इस तरह हम अगली करोना की लहर के पह जय है